हेलो थ्री फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होगा और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो चलो फटाफट से अपने एपिसोड को एक्सप्लेन करना स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इस एपिसोड में क्या होने वाला है। साथ ही काफ़ी टाइम से हमारे वीडियो नहीं आए, मतलब काफ़ी टाइम क्या, कल ही बस तो वीडियो नहीं आए, तो आप लोग भी काफ़ी ज़्यादा क्यूरियस हो गए इस आगे की जर्नी के लिए। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे और आगे की जर्नी को स्टार्ट करेंगे। मैं बता देता हूँ थोड़ा सा पिछला एपिसोड। तो पिछले एपिसोड में हमने कुल मिला के देखा था कि जो या बाकी के चार लोगों को हंड्रेड प्लस लोगों ने घेर लिया होता है और सभी के सभी थके हुए थे, तो कोई फाइट बैक भी नहीं कर पा रहा था। अब उन्हें चाहिए था कोई एक ऐसा बंदा जो लीड करे, फाइट करे और उन्हें बचाए, ताकि वो लोग अपनी पावर को गैदर कर पाएं। और इस टफ सिचुएशन में आगे आता है अपना ठरकी, जिसकी खुद की लंका लगी हुई होती है, लेकिन बंदा क्या करता है, उसी प्रीसेस मूवमेंट पे अपनी स्पिरिचुअल पावर पे ब्रेक थ्रू कर लेता है। अब किसी का कहना था कि जॉन तो पहले से ही बिल रियलम पे था, जॉन बिल रियलम में नहीं पहुंचा था, हाफ स्टेप था जॉन बिल रियलम में, हाफ में बोलता था ना, हाफ बिल रियलम, हाफ स्टेप था, अब कंप्लीट बिल रियलम में पहुंच गया। जिसके बाद जॉन अपने कोल्ड स्काई चिल को एक्टिवेट करता है और एक ही बार में सबको मार देता है। जिसके बाद ये लोग सभी अपनी पावर को गैदर करते हैं, थोड़ा बहुत यहाँ घूमते हैं, उनका डिस्कशन चलता है। जहाँ जोयान जिंगबूचन को तारीफ करते हुए कहता है कि भाई बहुत कम लोग ऐसे होंगे जिसके पास तेरे जैसे अचीवमेंट हो, पचास हजार लोगों में केवल हजार लोग बचे हैं, तो टॉप टेन में तुम भी आ सकते हो। दूसरी तरफ कैयोस इमोर्टल अचानक ही कहता है, मैंने जन जियान को देखा था, लेकिन वो बिल्कुल अलग लग रहा था, बिल्कुल एक डेड पर्सन की तरह, पता नहीं उसे हुआ क्या है। साथ ही मुझे डैन बिंग्यान भी नहीं दिखाई दी। जिसपे जोयान उन्हें बताता है कि जन जियान को मेरे साथ बैटल करनी थी, उसमें वो हार गया, शायद इसलिए उसकी हालत ऐसी होगी, डिमोटिवेट हो गया होगा बंदा। जिसके बाद जॉन कहता है इस चीज़ के बारे में मैं अब ज़्यादा बातें नहीं कर सकता, लेकिन जॉन के ना बताने के बाद भी ये लोग समझ गए होते कि मामला आखिरकार क्या होगा। जिसके बाद मैंने एपिसोड भी वहीं एंड किया था। तो अब इस एपिसोड में हम देखेंगे प्राइज के डिस्ट्रीब्यूशन का कि कौन फर्स्ट आया कौन सेकंड। तो चलो, और हाँ एक और गुड न्यूज़, इस एपिसोड में हम एल्यूजन खत्म कर देंगे, चाहे जितना बड़ा हो वीडियो, और अगर जल्दी खत्म हो गया तो आगे के एपिसोड को एक्सप्लेन करेंगे। तो आ जाओ। तो अब इस डेसोलेट एरिया के अंदर जो फाइटिंग आवाजें होती हैं वो धीरे धीरे कम होने लगी होती हैं और सभी लोग चुपचाप इस एल्यूजन के एंड होने का वेट कर रहे होते हैं। रात का टाइम होता है और आसमान में जो ब्लड मून होता है वो लटका हुआ था। साथ ही पूरे के पूरे फॉरेस्ट में काफी ज्यादा ठंडी हवा चल रही होती है। दूसरी तरफ कैओस इमॉर्टल जिसके पास बारक्राफ्ट किंग का ब्लड था, वो यहाँ फील बेचैनी को फील करते हुए तुरंत ही कहता है जल्दी करो, एल्यूजन बंद होने का टाइम आ गया है और ये कुछ ही घंटों में होना चाहिए। तभी जिंगबूचन भी कहता है साला जितना जल्दी ये बंद हो उतना ही अच्छा, मुझे भी ये जगह बिल्कुल बोरिंग लग रही है, बाहर जाके मुझे अपने लिए एक बीवी ढूंढनी है। तभी जॉन तुरंत ही स्माइल करते हुए कहता है क्या तुम अपनी रैंकिंग को लेकर टेंशन में हो? जिसमें जिंगबूचन कहता है ये बात भी बिल्कुल सही है, क्योंकि बचे हुए लोगों में जितना लोग फाइट करेंगे और एक दूसरे को मारेंगे टॉप टेन में आने की उतनी ही मेरी पॉसिबिलिटी कम हो जाएगी। तभी जॉन कहता है क्या तुम लोगों को पता है कि इस डेसोलेट एरिया में कितने लोग जिंदा हैं? जो सुनकर तो बिंगबूचन एक्साइटेड होते हुए कहता है कितने लोग, क्या तुम्हें पता है? तभी रेड ड्रैगन कहता है बेवकूफ, ब्रदर जुआन की स्पिरिचुअल पावर को देखते हुए तुझे लगता है कि वो ये पता नहीं लगा पाएंगे? आखिरकार बिल रियलम की जो स्पिरिचुअल पावर थी वो काफी हाई लेवल तक चीजों को स्कैन कर सकती थी, इसीलिए जॉन तुरंत ही कहता है अभी एल्यूजन के अंदर लगभग चार सौ लोग जिंदा हैं। जिसके बाद जॉन कैओस इमॉर्टल की तरफ देखते हुए कहता है ब्रदर अभी तक टाइम क्यों नहीं आया, क्या कुछ गलत है?
और इस टाइम पे जिंग बूचन भी काफी हैरान होते हुए खुद से ही कह रहा होता है कि मैं टॉप टेन में आऊं चाहे ना आऊं, मैं अब तक जिंदा हूं यही काफी है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। तभी लॉन्गी भी भला इस मौके को कैसे छोड़ सकता था, इसलिए वो भी इसकी टांग खींचते हुए कहता है तुमने सही कहा, मेरे फादर के कारण ही तुम अब तक जिंदा हो, तुम्हें तो इसी बात से खुश होना चाहिए। जो सुनकर तो जिंग बूचन का चेहरा लाल हो गया होता है और वो लॉन्गी की तरफ देखते हुए कहता है ओए छोटे बच्चे, मैं अपने बारे में बात कर रहा हूँ, तुम्हें बीच में बोलने की क्या जरूरत है। वैसे अगर तुम टॉप टेन में जा सकते हो तो तुम्हें गार्डियन का प्राइज मिलेगा, तो क्या तुम क्यूरियस नहीं हो? जिंग बूचन की बात को सुनकर तो लॉन्गी एक्साइटेड हो जाता है और वो तुरंत ही कहता है अरे मैं अभी भी इतनी जल्दी में नहीं हूँ, वैसे भी पिताजी मेरे साथ हैं और मेरा मोटिव केवल फादर के साथ रहना और उन्हें प्रोटेक्ट करना था, और अगर इस चीज के साथ मैं टॉप टेन में आ जाता हूँ तो ये तो सोने में सुहागा है। तभी बूचन तुरंत ही कहता है तुमने सही कहा, तुम पहले ही स्ट्रांग हो तो भले तुम इस चीज की परवाह ना हो, लेकिन मुझे इस बात की बहुत परवाह है क्योंकि तुम पागल मजबूत जैसे लोगों से दोस्ती करने के बाद ये प्रेशर मेरे ऊपर बहुत ज्यादा है। क्या तुम जानते हो इस बात को? अगर मैं तुम सब में वीक रह गया तो मेरे ऊपर कितना प्रेशर होगा। आप सभी लोग अनबीटेबल टैलेंटेड पर्सन हैं और मैं एक सुपर टैलेंटेड पर्सन। अगर लोगों को पता चला कि मैं आपका भाई हूँ तो क्या ये गलत नहीं होगा? वो तो इस बात पे भरोसा ही नहीं करेंगे। जिस पे जिंग बूचैन की बात को सुनकर लॉन्गी तुरंत ही बात को चेंज करते हुए कहता है तुम बेशर्म इंसान, अगर लोगों को पता चलता है ना कि कैओस इमॉर्टल नू लॉन्ग और मेरे फादर तुम्हारे भाई हैं तो क्या तुम्हारे पास चेहरा होगा उनसे ऐसा कहने का? तभी उनके बीच की बहस को सुनकर यहाँ पे बाकी सभी लोग होते हैं वो देख देख के हंस रहे होते हैं कि लो इनकी कहावत फिर शुरू हो गई। जिसके बाद वो कहते हैं चलो शांत हो जाओ, सब कुछ केवल लक पर डिपेंड करता है, हम में से किसी को नहीं पता कि किसने कितने लोगों को मारा है, तो वेट करते हैं ना। जिसपे लॉन्गी और जिंग बूचन दोनों ही अपने गले को पीछे मोड़ते हुए कहते हैं ठीक है। हम्म। जिसके बाद लॉन्गी कैओस इमॉर्टल और रेज ड्रैगन की तरफ देखते हुए कहता है मैंने अपने फादर के साथ ब्रदर कैओस और ब्रदर नूलोंग के साथ फ्रेंडशिप की है, साथ इतनी खतरनाक फाइट में भी मैं बच गया, कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैं टॉप टेन में आता हूँ या नहीं, ये पहले ही मेरे लिए काफी है। फादर क्या आपको ऐसा नहीं लगता? जिसपे जॉन ज्यादा कुछ जवाब नहीं देता और केवल अपना सिर हिला देता है। साथ ही अपने बिल रियलम की स्पिरिचुअल पावर के साथ जो यान को डीप एरिया में एक मिस्टीरियस पावर फील हो रही होती है जो बस अपेयर होने वाली होती है। जिसपे जॉन तुरंत ही कहता है परेशान मत हो, मुझे लगता है कि इल्यूजन बंद होने वाला है। जो सुनकर सभी लोग तुरंत ही जो यान की तरफ देखते हैं और तुरंत ही कहते हैं क्या सच में? जिसपे जॉन तुरंत ही अपना सिर हिला देता है। और मानो जैसे जोयान की बात को प्रूव करने के लिए अचानक ही हेवन खुद आ गया हो, स्पेस में फ्लक्चुएशन होने लगते हैं और आसमान का सीन बदलने लगता है। जिसके बाद आसमान में फैले हुए बादल किसी इनविजिबल हैंड के कारण तुरंत वहां से दूर हो जाते हैं और डेसोलेट एरिया के सेंटर में आने लगता है एक बवंडर, जिसके कारण आसपास के यहाँ के एरिया में जितनी भी डेड बॉडीज होती हैं सब धूल में भर जाती हैं। जिसके बाद वहां पे एक स्टोन टैबलेट वो अचानक से हिलने लगती है। साथ ही उसे स्टोन टैबलेट से स्कारलेट ब्लड एनर्जी निकल रही होती है जो कि चारों तरफ के एरिया को कवर करने लगती है और देखते ही देखते पूरा आसमान ब्लड रेड हो गया होता है और ऐसा लग रहा होता है कि जैसे दुनिया में होली ब्लड का पूरा का पूरा सी फैल गया हो। और इस चीज को देखकर तो जॉन का दिल कड़ा हो जाता है और वो तुरंत ही कहता है ये इतना अजीब क्या है। साथ ही जॉन ने फील किया था कि इस ब्लड की पावर के कारण वो एक कदम तक आगे नहीं बढ़ा पा रहा था, यहाँ तक कि जॉन की वेटल कोई भी एक्टिवेट नहीं हो रही थी, ना ही स्पिरिचुअल पावर। इसलिए जॉन बाकी सभी लोगों को चिल्लाकर अलर्ट करना चाहता था, लेकिन जॉन को फील होता है कि वो तो बोल भी नहीं पा रहा।
जो देखकर जियोन तुरंत ही कहता है कि ये किस तरीके की पावर है जो बिना किसी पावर के या अलर्ट के उसकी पूरी की पूरी पावर को सील कर सकती है। साथ ही इस ब्लड एनर्जी के कारण हर किसी के अटैक और डिफेंस रुक गए होते हैं और फाइट अगर कहीं हो भी रही थी तो वो भी पूरी तरीके से रुक गई थी, जिसका मतलब था एल्यूजन के एंड होने का टाइम आ गया। जिसके बाद सभी लोग अपनी अपनी जगह से गायब हो जाते हैं और एल्यूजन के एंट्रेंस गेट में दिखाई देते हैं, जहां से वो एल्यूजन के अंदर एंटर हुए थे। यहाँ कुछ खून से लथपथ होते हैं, कुछ को चोटें लगी हुई होती हैं, तो कुछ अभी भी ठीक थे। दूसरे जो यान और पांचों लोग अचानक ही गायब होते हैं, लेकिन वो जिस जगह पे दिखाई देते हैं वो जगह अलग होती है। वो इस डेसोलेट एरिया के सेंटर का सबसे ऊंचा फ्लोर होता है। साथ ही उन्हीं के साथ स्टेज पर पांच और लोग भी खड़े हुए होते हैं और यहाँ पे कुल मिला के दस लोग होते हैं, जिससे हर कोई समझ जाता है कि उन्होंने टॉप टेन में अपने आप को बरकरार रखा है। और उन्हें पता चलता है कि यहाँ पे वो लोग अचानक ही टेलीपोर्ट हो गए हैं क्योंकि गार्डियन बीस्ट ने उन्हें टेलीपोर्ट किया है। जिसके बाद वो लोग पांचों लोग शांत होते हैं और सभी लोग काफी खुश होते हैं, यहाँ तक कि जिंग बूचन की आंखों में तो आंसू आ गए थे कि उड़ी बाबा मैं भी टॉप टेन में आ गया। <laughs> बंदा रोने लगता है भाई। और यहाँ पे ये दस के दस लोग केवल अपने सिर को छोड़कर अपनी पूरी बॉडी नहीं हिला पा रहे थे। साथ ही इन टॉप टेन में तो पांच जो यान के बंदे होते हैं और पांच बाकी के लोग थे। साथ ही बाद वाले पांचों लोग काफी हैरानगी से जो यान की टीम को देख रहे थे और अपने दिल में शुक्र गुजार रहे थे कि वास्तव में ये टॉप फाइव में आए हैं, आई मीन टॉप टेन में आए हैं, शुक्र कि हमें से किसी ने इन्हें नहीं उकसाया। जिसके बाद ये जो यान और पांचों लोगों की फाइट को याद करते हैं, जहां एल्यूजन के अंदर इन्होंने सबको पेल दिया था। साथ ही यहाँ पे ये सभी लोग कैओस इमॉर्टल और रेड ड्रैगन को तो पहचानते ही थे, लेकिन वहां पे इन सभी लोग को जिस चीज ने सबसे ज्यादा हैरान किया था वो था ब्लैक कलर के कपड़े पहने हुए ये बंदा। साथ ही इन इन सभी को पता था कि इनकी फैमिलीज ने इन्हें ब्लड केव तक पहुंचने के लिए काफी सारे रिसोर्सेस और पैसे को खर्च किया है। साथ ही उनके साथ काफी सारे गार्डों को भेजा है ताकि वो टॉप टेन तक आने के लिए अपना सबसे बेस्ट कर सकें। लेकिन जो यान और बाकी लोगों के किलिंग इफेक्ट को देखकर तो ये लोग काफी डरे हुए होते हैं, इसीलिए इन लोगों ने पूरी फाइट में जो यान और बाकी लोगों से बचने की कोशिश की थी, ना कि उनसे लड़ने की। और यही एक रीजन भी था कि इतनी खतरनाक किलिंग के बीच में वो टॉप टेन में एंटर हो पाए थे। और जो यान और पांचों लोगों की नजरों को फील करते हुए वो सभी लोग एक फ्रेंड्स वाली फ्रेंड से फ्रेंडली स्माइल पास कर देते हैं। तभी स्टोन टैबलेट से अचानक ही ब्लड राइट निकलती है और उससे एक फिगर बाहर आती है जो कि ऑब्वियसली एल्यूजन का गार्डियन होना चाहिए था। और उस गार्डियन बीस्ट को देखकर तो सभी लोग काफी ज्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं क्योंकि इसके आने का मतलब था कि अब उन्हें मिलने वाला है प्राइज। दूसरी तरफ गार्डियन बीस्ट की आंखें बिल्कुल भी पोलाइट नहीं होती, वो इन दस लोगों को धीरे धीरे स्कैन कर रहा होता है। जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है बधाई हो, आपने इनफाइनाइट किलिंग में खुद को प्रूव किया है। और उसके बाद वो अपने हाथ को हल्के से स्लैश करता है और ब्लड की दस रेज दस लोगों की बॉडी के अंदर चली जाती हैं, जिससे वो सभी लोग फील करते हैं कि उनकी पूरी की पूरी बॉडी फ्री हो गई है। और वो तुरंत ही अपने हाथ पैर हिलाते हुए इस गार्डियन बीस्ट को देखने लगते हैं साथ ही उन्होंने फील किया था कि उनकी सारी चोटें और थकान भी गायब हो गई और बैटल को और स्पिरिचुअल पावर अपने पीक लेवल पर लौट आई है, जिससे उन्हें फील होता है कि जैसे उन्होंने इतने खतरनाक बैटल को कभी लड़ा ही ना हो, बस वो आराम कर रहे हो। और इस चमत्कार को देखकर तो वो सभी लोग काफी हैरान थे। तभी बीस्ट कहता है तो अब बारी है आप लोगों की रैंकिंग डिसाइड करने की। तभी सभी लोग कंफ्यूज होते हुए कहते हैं जब ब्लड लाइट ने हमें यहाँ टेलीपोर्ट किया तो इसका मतलब था कि हम टॉप टेन में हैं, तो क्या गार्डियन को अभी भी हमारी रैंकिंग नहीं पता? ये कैसे हो सकता है? तभी हर कोई की कंफ्यूजन को सुनते हुए गार्डियन बीस्ट तुरंत ही कहता है एल्यूजन की जो पावर है वो टॉप टेन लोगों को यहाँ पे भेजती है, लेकिन राष्ट्र रैंकिंग को एज अ गार्डियन बीस्ट मेरे द्वारा ही रिकॉग्नाइज किया जाता है और इसका डिसीजन आपके फोरहेड के प्रिंट को देखकर ही बताया जा सकता है। और इतना कहने के बाद गार्डियन बीस्ट की आंखें ब्लड रेड हो गई होती हैं, जिससे दस के दस लोग फील करते हैं कि उनके माथे का जो मार्क है वो अचानक ही गर्म हो रहा है, जैसे कि कोई उसे धीरे धीरे ग्रिल कर रहा हो। जिसके बाद ये सभी के सभी मार्क गार्डियन बीस्ट के सामने उड़ने लगते हैं, जिसके बाद अचानक ये सभी मार्क उड़ते हुए उसके तरफ आ जाते हैं और देखते ही देखते गायब हो जाते हैं। जिसके बाद गार्डियन बीस्ट एक एक करके सबको देखते हुए कहता है बधाई हो जियो यान, आपकी रैंकिंग फर्स्ट है। जो सुनकर कैओस इमॉर्टल नू लॉन्ग लॉन्गी सभी लोग हैरान होते हुए जियान को बधाई देते और कहते हैं ब्रदर जियो यान आप पहली रैंकिंग पे। तो दूसरी तरफ लॉन्गी तो हवा में उछलते हुए कहता है पापा आप जीत गए। दूसरी तरफ जियो यान भी काफी सेटिस्फाइड होता है कि चलो मैं आखिरकार फर्स्ट रैंक पे आया। दूसरी तरफ जब ये सभी लोग जियान को बधाई दे रहे होते तो बाकी के पांच लोग भी ये नाम सुनते ही तुरंत ही कहते हैं जियो यान, मुझे लगता है कि मैंने ये नाम सुना है, क्या हम सभी ने ये नाम नहीं सुना? लेकिन ये नाम कहाँ हमने सुना है? हालांकि वो इसके बारे में सोच पाते कि तभी गार्डियन बीस्ट तुरंत ही अनाउंस करते हुए कहता है बधाई हो नू लॉन्ग, आपने दूसरी पोजीशन हासिल की है। हेवनली ड्रीम स्नेक आपने तीसरी पोजीशन, कैओस इमॉर्टल आपने फिफ्थ पोजीशन, लॉन्गी आपने सेवेंथ पोजीशन, जिंग वू चैन आप घिसटते लुढ़कते ढड़कते टेंथ पोजीशन पर हैं। अब क्योंकि मैंने सारे नाम अनाउंस कर दिए हैं तो अगला टाइम है आप लोगों को आपके प्राइज देने का, इसलिए मैं आप सभी के प्राइजेस की जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके दिमाग में डाल दूंगा। और फर्स्ट पोजीशन वाले के बाद ये सेकंड पोजीशन वाले के दिमाग में जाएगा, सेकंड वाले के बाद तीसरे, और ऐसे एक एक आप इसे समझ सकते हैं। जिसके बाद गार्डियन बीस्ट कहता है तो सभी लोग अपनी स्टोरेज रिंग को आगे करो, जिसके बाद सभी लोग अपनी स्टोरेज रिंग को आगे की तरफ बढ़ा देते हैं और उसी टाइम पे गार्डियन बीस्ट की आंखों से ब्लड लाइट साइन होती है और तुरंत ही जो यान के दिमाग में एक ट्रेजर की इंफॉर्मेशन चली जाती है और जो यान को उसकी झलकियां दिखाई देने लगती हैं, जो कि शायद स्पिरिचुअल पावर को और भी जरा कंडेंस करने की कोई मिस्टीरियस डिटेल थी। तो दूसरा ट्रेजर होता है एक ब्लड एक्स, जो कि अर्थ के सबसे कोर एरिया के अंदर ब्लैक ब्लैक फ्लेम के हार्ट से बना हुआ एक मैजिकल वेपन था। ब्रेक थ्रू पिल जो फोर स्टार से फाइव स्टार पर पहुंचने के लिए हेल्प करती थी। हालांकि अगर वो इस पिल के कारण ब्रेक थ्रू करते हैं तो इसका एक साइड इफेक्ट भी था कि वो हेवन और अर्थ की जो एनर्जी है उसकी रिफाइनमेंट की पावर को वीक कर लेंगे, जिसके कारण फ्यूचर में उनके कल्टीवेशन में उन्हें प्रॉब्लम हो सकती है। जिसके बाद होता है सेफायर कुंफू, जो world rank, high rank battle skill या कल्टीवेशन मेथड होता है। जिसके बाद डार्कनेस एट्रीब्यूट का कोरोजन डेमन वेब अटैक होता है, जो हाई रैंक की बैटल स्किल होती है वर्ल्ड रैंक की। जिसके बाद होती है मिस्टीरियस फायर फ्लेम, जो थर्ड बीस्ट फायर होती है। जिसके बाद होता है टीयर स्टैंड फायर कोल्ड्रॉन, जो कि ब्रॉन्ज से बना हुआ होता है और डाउडी कॉन्टिनेंट के अंदर टॉप ट्वेंटी कोल्ड्रॉन्स के में से एक था। साथ ही इस कोल्ड्रॉन की मदद से अगर पिल को रिफाइन किया जाता था तो उसमें कुछ स्पेशल और मैजिकल इफेक्ट भी होते थे। जिसके बाद होता है थंडर गॉड आर्मर, जो कि एक मिस्टीरियस डिफेंस आर्टिक्राफ्ट था और ये र्यूमर था कि ये लाइटिंग पूल के अंदर हजारों सालों तक खतरनाक लाइटिंग की पावर के कारण कंडेंस हुआ था और इसे पहनने वाला बंदा लाइटिंग के प्रकोप से बच सकता था। साथ ही इसे खतरनाक डिफेंस आर्मर के तौर पर भी जाना जाता था। जिसके बाद होता है एशियन डेमन ग्रिफिन से निकाला गया उसका ब्लड एसेंस, जिसे अब्जॉर्ब करने की जो मात्रा थी वो केवल एक पर्सन के लिए ही पर्याप्त थी। साथ ही एशियन ग्रिफिन बीस्ट को एक स्पिरिचुअल बीस्ट के तौर पर भी जाना जाता था, जिसके पास स्ट्रॉन्ग अटैक और डिफेंस एबिलिटीज थी, लेकिन उसके ब्लड एसेंस के अंदर एक ऐसा एट्रीब्यूट होता है जो कि डेमन्स की ब्लड लाइन को एक्टिवेट कर सकता था और उसे स्ट्रॉन्ग भी कर सकता था। जिसके बाद होती है एक मूवमेंट टाइप टेक्निक फेंगयुन, जो कि world rank intermediate movement type skill थी। जिसके बाद लास्ट ऑप्शन जोयान के पास होता है रैंक टेन वाली स्काई फायर, घोस्ट स्पिरिट और स्पिरिट सील में से किसी एक को चुन सकता था, जिसमें से जो स्काई फायर थी उसका नाम था ल्यूली मेटोरॉइड फ्लेम, जो कि हेवन के ऊपर से मेटोरॉइड द्वारा लाई गई थी। ल्यूली होली सोल, जो कि मेटेरॉइड द्वारा लाई गई एक आइस एट्रीब्यूट सोल थी। साथ ही इसके कारण कोई भी एक फ्लेम आर्मर क्रिएट कर सकता है जिसके अंदर फायर एट्रीब्यूट की पावर होगी और उससे फाइट करने वाला बंदा इसके झटके से भी जल सकता था। इन सभी चीजों को सुनकर तो जॉन पूरी तरीके से हैरान हो गया होता है और रैंक टेन वाली इन खतरनाक चीजों के बारे में सुनकर तो और भी ज्यादा। आखिरकार जॉन को अच्छे से पता था कि डाउडी कॉन्टिनेंट के अंदर दसियों अरब लोग रहते थे और ऐसे बहुत से कम लोग थे जो तीन मिस्टीरियस चीजों के मास्टर थे। साथ ही टॉप टेन वाली चीजों उनकी तो बात ही छोड़ दो, टॉप ट्वेंटी या टॉप ट्वेंटी के ऊपर की भी ये चीजें मिलना कितनी ज्यादा मुश्किल थी कोई सोच भी नहीं सकता। साथ ही जॉन के लिए सबसे अफसोस की बात यह थी कि जॉन इनमें से कोई एक ही चीज चुन सकता था, इसलिए जॉन उन तीनों में से तीनों ही चीजों को देख रहा होता है। इसलिए जॉन कहता है मुझे ल्यूली मेटोराइट फ्लेम, ल्यूली होली सोल या ल्यूली स्पिरिट सील, ल्यूली फ्लेम स्पिरिट सील, तीन में से किसे लेना चाहिए। हालांकि स्पिरिचुअल सील सबसे मेन वो चीज थी जिसकी अभी जॉन के पास कमी थी। साथ ही स्पिरिट सील का यूज करते हुए जॉन अगर फ्लेम आर्मर को भी क्रिएट कर सकता था तो ये स्काई फायर से काफी अच्छा है। साथ ही जोयान तुरंत ही अपने फ्लेम मंत्रा को भी अपग्रेड कर सकता था, इसलिए जॉन तुरंत ही डिसाइड कर लेता है और उसके चेहरे पर एक स्माइल आ जाती है।
हालांकि हर कोई जानता था कि यहाँ के जो भी इनाम होंगे वो काफी मिस्टीरियस और यूजफुल होंगे, लेकिन जॉन के इंप्रेशन को देखकर वो सभी लोग समझ गए थे कि लगता है कुछ अच्छे ही गिफ्ट हैं। यहाँ पे सभी लोग यही सोच, सोच रहे होते हैं कि जो यान के लिए और कौन सा ट्रेजर सबसे यूजफुल होगा। तभी जॉन अपने फ्लेम के और दिमाग के साथ ही साथ सभी ट्रेजर्स को एक एक करके स्कैन करता है। जॉन ने फील किया था कि फ्लेम एक्स जो थी वो काफी रेयर मैजिकल वेपन था, लेकिन ये नू लॉन्ग के लिए काफी यूजफुल हो सकता था और फ्यूरी ड्रैगन को यही लेना चाहिए। साथ ही जो ब्रेक थ्रू पिल थी वो गोली खराब नहीं थी, लेकिन जॉन के पास पर्पल हार्ट पिल थी, इसलिए जॉन को इसकी जरूरत नहीं थी। साथ ही कैस मॉडल को डरने की जरूरत नहीं थी, लॉन्गी और नू लॉन्ग को फाइव स्टार के डिजास्टर से डरने की जरूरत नहीं थी। तो जिंग बू चैन टर्टल स्किल के साथ, जिसका डिफेंस सेवन स्टार से कम नहीं था, उसे भी इसकी जरूरत नहीं थी। साथ ही जो यान ने इस फायर टेक्निक को देखा था, जिससे जॉन समझ गया था कि नू लॉन्ग को इस फायर टेक्निक और ब्लड एक्स के बीच में कंफ्यूजन होनी चाहिए। जिसके बाद जो कोरोजन डेमन वेब की बात थी, बैटल स्किल अच्छा था लेकिन डार्क एट्रीब्यूट का था और उनमें से चारों में से कोई भी इस एट्रीब्यूट को यूज नहीं करता। जिसके बाद थी बीस्ट फायर, जो कि एट्रीब्यूट में तो काफी अच्छी थी लेकिन स्काई फायर के कंपेरिजन में कुछ भी नहीं, इसलिए जॉन इसे भी इग्नोर मार देता है। हालांकि जॉन को याद आता है कि यह बीस्ट फ्लेम लैंग टियान के लिए काफी यूजफुल हो सकती है। जिसके बाद जॉन टियर कुलड्रोन को देखता है, जो एक एल्केमिस्ट की सबसे फर्स्ट चॉइस होती है, लेकिन जॉन के पास पहले ही युआनमू डिवाइन कुलड्रोन था। साथ ही जॉन को इस बार डैनडिंग से भी एक अच्छा कुलड्रोन मिल गया था, जिसे वो लैंग टियान को दे सकता था। जिसके बाद था थंडर गॉड बैटल आर्मर, और जॉन समझ गया था कि यह लॉन्गी के लिए सबसे यूजफुल हो सकता है, क्योंकि बंदा लाइटिंग एट्रीब्यूट को सबसे अच्छे से यूजफुल कर, यूज कर सकता है, तो वो इस आर्मर की पूरी ट्रू पावर को अनलेस कर सकता था और इसकी मदद से लॉन्गी की पावर भी काफी हाई ग्रेड के साथ सुधर सकती थी। जिसके बाद था Asian demon blood monster blood, जो कि कोई एक डेमन यूज कर सकता था, जिसपे जॉन तुरंत ही समझ जाता है कितने हाई ग्रेड के ट्रेजर को वास्तव में इसमें शामिल किया गया है। इसकी उम्मीद तो उसे बिल्कुल भी नहीं थी और ये केवल वारक्राफ्ट फैमिली के लिए इफेक्टिव होना चाहिए, इसलिए कैओस इमॉर्टल को छोड़कर बाकी सभी लोग के लिए ये बेकार था, क्योंकि अभी कैओस इमॉर्टल का जो ब्लड था उसकी पावर पूरे पीक लेवल पर नहीं पहुंची, ये बस केवल अवेकन हुआ था। साथ ही मूवमेंट टेक्निक की तो जॉन को जरूरत नहीं थी, लेकिन तभी जॉन कहता है वैसे यह टेक्निक जिंग बूचैन के लिए यूजफुल होनी चाहिए, क्योंकि वो थ्रोइंग नाइफ का यूज करता है जो कि एक लॉन्ग डिस्टेंस में एनिमी के ऊपर अटैक करते हैं। तो अगर जिंग बूचैन इसे कल्टीवेट करता है तो वो डिस्टेंस क्रिएट करके एनिमी के ऊपर अटैक कर सकता है। साथ ही जॉन को पता था कि उनमें से कोई भी इसे चूज करने वाला नहीं और जिंग बूचैन को इल्यूजन के अंदर से एक अच्छी फ्लाइंग नाइफ की बैटल टेक्निक भी मिली है, तो इस बैटल स्किल के साथ वो और भी ज्यादा स्ट्रांग हो सकता है। इसलिए जॉन हर एक आइटम के बारे में सोचने के बाद और कौन कौन ले सकता है सोचने के बाद तुरंत ही अपना डिसीजन सुनाते हुए कहता है मैं फ्लेम स्पिरिट सील को चूज करूंगा। जिस पर गार्डियन जॉन की तरफ देखते और अपना सिर हिलाते हुए कहता है जो यान ने अपना प्राइज चुन लिया है, अब दूसरी बारी है नू लॉन्ग की। जिसके बाद जॉन तुरंत ही लॉन्गी कैओस इमॉर्टल जिंगबू जैन को अपने अपने थॉट के बारे में बताता है कि उनके लिए कौन सा ट्रेजर बेस्ट होगा। यहाँ पे सभी लोग अपने अपने ट्रेजर भी ले रहे होते हैं। तभी जॉन की बात को सुनकर लॉन्गी तुरंत ही अपना सिर हिला देता है। हालांकि तभी रेज ड्रैगन अपनी चॉइस बताता है और गार्डियन उसकी चॉइस को कंप्लीट करता है, जिस पे जॉन कहता है तुमने क्या लिया, जिस पे रेज ड्रैगन बताता है मैंने बैटल एक्स खरीदी, जिसे मैं कहूंगा रेज एक्स, रेजर कह ले।
जिससे जॉन खुश होता है कि इस बंदे ने वही लिया जो उसने सोचा था। जिसके बाद जॉन कहता है क्या तुमने इस फायर टेक्निक को चूज नहीं किया? जिस पे रेड ड्रैगन कहता है वास्तव में वो टेक्निक थी तो अच्छी, लेकिन बर्ड रैंक के हाई लेवल की टेक्निक, और अगर मैं एक बार याओजू मैन ट्रेनिंग सिस्टम पे इंटर हो जाता हूँ तो मुझे जो कल्टीवेशन टेक्निक कल्टीवेट करने के लिए मिलेगी वो इसके बराबर ही होगी, तो मैं उसे ही चूज करूंगा क्योंकि वो मेरे लिए सबसे फेवरेट टेक्निक है, इसीलिए मैंने यहाँ पे इस बैटल एक्स को चूज किया। जिससे जॉन भी खुश होता है कि चलो इस बंदे ने अपने थॉट काफी साफ साफ रखे हैं, और जॉन स्माइल करता है। तभी नूलोंग कहता है तुम हंस किस चीज पे रहे हो? तभी तीसरे बंदे की आवाज आती है कि तो अब मैं मैं हूँ, मैं आखिरकार तीसरे स्थान पर हूँ, और सभी के ध्यान को वो अट्रैक्ट करता है। साथ ही यहाँ पे ये सभी लोग उदास भी होते हैं कि इतने सारे प्रीशियस ट्रेजर के बीच में वो केवल एक ही चूज कर सकते थे। जिसके बाद वो बंदा इस फायर कल्टीवेशन टेक्निक को चूज करता है। साथ ही किसने क्या चूज किया ये केवल गार्डियन और वो बंदा ही जानते थे। जिसके बाद चौथे बंदे के ले लेने के बाद क्या उस मॉर्टल अपनी डिजायर के बारे में बताता है और एशियंट ग्रिफिन ब्लड को चूज करता है। जल्दी सातवें स्थान पे लॉन्गी थंडर गॉड आर्मर को चूज करता है, जिसे चुनने की किसी ने हिम्मत नहीं की थी, लेकिन वैसे भी अपना लॉन्गी लाइटिंग गॉड तो था ही, उसे क्या ही डर लाइटिंग से। जिसके बाद आखिरी बचा हुआ ट्रेजर जिंग बूचैन को मिल जाता है। जिसके बाद गार्डियन बीस्ट कहता है तो आप सभी लोगों ने अपने अपने ट्रेजर्स चूज कर लिए हैं, तो चलो अब चलते हैं। और इसके बाद ब्लड रेड आई से सभी ट्रेजर्स उनकी उनकी स्टोरेज रिंग में चले जाते हैं और दस ब्लड लाइट उन दस लोगों को घेर लेती है और ये लोग तुरंत यहाँ से गायब हो जाते हैं। जिसके बाद लाइट वापस से फैलती है और ये लोग एल्यूजन के बाहर अपीयर हो चुके होते हैं और इन दस लोगों को छोड़कर बाकी सभी लोग आसपास की जगहों पर काफी सारे क्रैक्स देखते हैं। जिसके बाद एग्जिट गेट की तरफ जाते हैं। इनके पास आवाज आती है कि टेलीपोर्टेशन एरेस का यूज करो और यहाँ से बाहर जाओ। जिसके बाद ये सभी लोग तुरंत ही एरेस का यूज करते हुए यहाँ से बाहर निकल जाते हैं। तो जुआन और लॉन्गी को अपने सामने डूबता हुआ सूरज दिखाई देता है और आसपास के इलाके में कोई भी नहीं होता। साथ ही सामने का सीन काफी जाना पहचाना और फैमिलियर होता है, जो देखकर वो तुरंत ही कहते हैं तो आखिरकार जुक्सी सिटी मैं वापस आ गया। तभी नूलोंग कहता है ओह ये जुक्सी सिटी है, मुझे हमेशा से ऐसा क्यों लगता है कि ये सिटी बाहरी दुनिया से काफी ज्यादा अलग है। लेकिन इस टाइम पे ये सभी लोग ब्लड केव से बाहर आए थे और वहाँ के खूनी एटमॉस्फेयर से यहाँ के एटमॉस्फेयर में उन्हें काफी ज्यादा शांति मिलती है। इसीलिए सभी लोग एक साथ सिर हिलाते हुए काफी ज्यादा सुकून की स्माइल एक दूसरे को पास करते हैं। जहाँ पे जिंग बूचन तुरंत ही कहता है तो आखिरकार ये यंग मास्टर खूनी बूचड़ खाने से जिंदा बाहर आ गया और न केवल मैं जिंदा बाहर आया बल्कि मुझे अपने नाइफ के लिए मटेरियल, थ्रोइंग नाइफ की स्किल और world rank intermediate battle skill मिला जो कि मूवमेंट टाइप है। ऐसा लगता है कि मैं तो अमीर आदमी हो गया। और इसके बाद जिंग बूचन तुरंत ही अपनी बैटल स्किल और मूवमेंट स्किल को निकाल कर उन्हें सहलाने लगता है। तभी रेज ड्रैगन ये सुनते ही अपनी रेज एक्स को निकाल लेता है, जिसे हम ब्लड एक्स कहेंगे। तभी इसे देखते हुए सभी लोग इसे घेर लेते हैं और ध्यान से देखने लगते हैं और सभी के मुंह से केवल एक ही वर्ड निकलता है, वाह। तभी रेज ड्रैगन इसके अंदर अपनी बैटल कोई पावर को डालता है और उसके साथ ही देखने को एक खतरनाक सीन मिलता है कि इस बैटल एक्स से ब्लैक एनर्जी चारों तरफ फैलने लगती है। साथ ही इस एक्स की बॉडी के चारों तरफ मिस्टीरियस प्रिंट साइन होने लगते हैं और इस ब्लैक एनर्जी ने जो यानो चारों लोगों को पूरी तरीके से सील कर दिया होता है और उनकी स्पिरिचुअल सोल सी पे अटैक कर दिया होता है, जिसके कारण उन सभी को तो अपनी खोपड़ी के अंदर एक तेज धमाके की आवाज सी सुनाई देती है और सबकी आंखें धुंधली हो गई होती हैं। हालांकि ये सब जो कुछ भी था वो केवल एक सेकंड के लिए ही था, लेकिन वास्तव में इससे एक सेकंड ने उन्हें हिला कर रख दिया था। जो देखकर तो कैस मॉडल तुरंत ही कहता है ओ माई भगवान, इस एक्स के अंदर तो सच में मैजिकल इफेक्ट है, क्या ही मजबूत पावर थी भाई। इस बैटल एक्स के इफेक्ट से तो उसने भी अपनी बॉडी पर प्रेशर फील किया था। तभी रेज ड्रैगन भी कहता है आखिरकार इसे गार्डियन बीस्ट ने दिया है तो इसके अंदर मैजिकल इफेक्ट तो होंगे ही, अब उसका प्राइस बेकार थोड़ी होगा। तभी सभी लोग उसकी तारीफ करते हुए कहते हैं ब्रदर नूलोंग, इस एक्स की मदद से तो आपकी पावर और भी स्ट्रांग हो गई। और सभी लोग तुरंत ही थम्स अप और कॉन्ग्रेचुलेसन उसे कहते हैं। जिसके बाद रेज ड्रैगन कहता है मैंने इसे देखते ही ले लिया था, चलो अब मुझे बताओ कि तुम सभी लोगों ने क्या क्या लिया है, अपनी अपनी स्टोरेज रिंग से अपने अपने गिफ्ट निकालो। जिसके बाद कैओस इमॉर्टल अपनी स्टोरेज रिंग से उसी बीस्ट ब्लड को निकालता है जिसके अंदर धुंधली ब्लड लाइट साइन हो रही होती है, लेकिन प्रेशर इतना खतरनाक कि किसी की भी सांसों को भारी कर सकता था। और इसे देखते ही कैओस इमॉर्टल की जो आंखें होती है वो गर्म हो गई होती हैं और इस ब्लड से उसे थोड़ा सा फैमिलियर फील हो रहा होता है, जैसे कि उसकी ब्लड पावर एक्टिवेट हो रही हो। जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है ये काफी अच्छी चीज और सबसे बेस्ट, ये न केवल वारक्राफ्ट फैमिली के लिए यूजफुल है बल्कि मेरे लिए भी काफी यूजफुल है, इसीलिए बिना किसी हिचकिचाहट के मैंने इसे ही चूज किया है। दूसरी तरफ इस जगह पर रेज ड्रैगन को छोड़कर जिसके पास टायरानोसोरस की ब्लड लाइन थी, इस ब्लड लाइन को देखकर वो भी लार टपका रहा होता है। हालांकि यहाँ पे लॉन्गी भी एक मॉन्स्टर था, लेकिन हेवन और अर्थ के बीच में nine mysterious thunder dragon thunder light की सोल से इकट्ठा हुआ था और उसका जो फाउंडेशन और बैकग्राउंड था वो तो अनबीटेबल था। इसीलिए इस ब्लड की पावर का यूज करते हुए उसे अपनी ब्लड लाइन जगानी हो ये उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं थी। वो खुद की ब्लड लाइन को और भी कई तरीकों से जगा सकता था, इसलिए वो कस केवल क्यूरियस तरीके से इस एशियन ब्लड की तरफ देख रहा होता है। तभी क्या उस ड्रैगन इमॉर्टल कहता है जब मैं इस ब्लड केव में एंटर हुआ और मैंने लोगों की इतनी मार काट देखी तो मैं काफी हैरान था, मुझे उम्मीद नहीं थी कि वास्तव में ये कुछ इतना बुरा होगा। लेकिन इसके बाद जब मैं टॉप टेन में आया और गार्डियन बीस्ट का इतना ज्यादा रिच प्राइजेस देखे तो मैं सच में काफी हैरान था। ये ट्रेजर तो हेवन को चैलेंज करने वाले थे और सब कुछ इसके लिए वर्थ इट है। यहाँ तक कि ये ब्लड तो हमारे डेमन फैमिली के अंदर रिकॉर्ड में केवल एक मिथ है और इसे एक लेजेंडरी ट्रेजर माना जाता है। तभी जॉन कहता है वारक्राफ्ट फैमिली के अंदर ब्रेडर कैयोस इस ब्लड लाइन की पावर का यूज करते हुए आपको सबसे ज्यादा चमकदार सितारा होना चाहिए। तभी बूचन भी कहता है मैं भी आपको सबसे पहले बधाई देना चाहूंगा। तभी कैस इमॉर्टल कहता है क्या तुमने इसके बारे में ढंग से नहीं सुना, इसकी सिर्फ एक पॉसिबिलिटी है, यह हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है कि मेरे ब्लड लाइन को स्ट्रॉन्ग या कि अवेकन कर पाएगा। जिस पे जिंग बूचन थोड़ा सा शौक होता है और इसके बाद तारीफ करते हुए कहता है मुझे पूरा भरोसा है कि आप इसे कंप्लीट कर ही लेंगे, मैं हम, हम सभी लोग एक अच्छी न्यूज का इंतजार कर रहे हैं। जिस पे कैस इमॉर्टल हंसते हुए कहता है मुझे पता है, चिंता मत करो, मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा और आप सभी लोग की वेल विशेस के लिए मैं बहुत बहुत थैंक यू कहना चाहता हूँ। तभी जॉन कहता है मुझे लगता है कि तुम कैओस फैमिली के अंदर सबसे टैलेंटेड पर्सन हो और कैओस फैमिली की ब्लड लाइन काफी मिस्टीरियस और ग्रेट है और इसे अवेकन करना इतना आसान नहीं होगा, लेकिन कैओस फैमिली के रिसोर्सेस और ही भगवान और हेवन की ब्लेसिंग्स को देखते हुए मुझे लगता है कि तुम्हें इस ब्लड ने खुद चूज किया है और तुम ऐसा जरूर कर सकते हो, क्योंकि ये सिर्फ एक कोइंसिडेंस तो नहीं हो सकता, और क्योंकि भगवान यही चाहता है तो क्या तुम्हें लगता है कि तुम अनसक्सेसफुल हो गए? जो सुनकर जो यान की बात कैस मॉडल हंसते हुए कहता है तुमने जो कहा वास्तव में समझ में आता है और इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि सक्सेसफुल या फेल, कम से कम मेरे पास एक चांस है, ये मेरे लिए काफी है। हालांकि मैं पर्याप्त उम्मीद तो नहीं कर सकता, लेकिन मुझे अपने भाइयों को मोटिवेट करने के लिए सक्सेसफुल होना चाहिए, चाहे कितना भी कठिन क्यों ना हो। और इतना कहने के बाद वो अपने ब्लड को स्टोरेज रिंग में डाल लेता है और लोंगी अपने थंडर गॉड आर्मर को अपेयर करता है, जो एक डिफेंस टाइप होली वेपन के बराबर था, जिसे फियर्सर डेमन आर्मर के तौर पर भी जाना जाता है। तभी जिंगबूचन कहता है अगर ये इतना ही अच्छा है तो इसे बाहर निकाल कर दिखाओ ना। जो सुनकर लोंगी तुरंत ही खुश होते हुए कहता है ठीक है, और आर्मर को बाहर निकाल देता है, जिसके कारण तेज लाइटिंग की आवाज सुनाई देती है जो कि आसमान से गिरती है। और इसके बाद इस आर्मर के चारों तरफ हल्की हल्की लाइटिंग बोल्ट्स घूमने लगते हैं जो इस आर्मर को हाई प्रोफाइल बना रहे होते हैं, जिसके कारण तो हर कोई एक कदम पीछे हट जाता है। और जिंगबूचन की तो पतलून गीली हो गई होती है, जिसके बाद सभी लोग कहते हैं कोई सरप्राइज नहीं कि इस आर्मर को छूने की किसी ने हिम्मत नहीं की। यहाँ तक कि नूलोंग तो पसीना पसीना होकर लोंगी को देखते हुए कहता है साला इस आर्मर के कारण तो कोई तुम्हारे नजदीक ही नहीं आ पाएगा, क्या तुम वास्तव में थंडर गॉड थॉर की पावर को चैलेंज करने वाले हो? तभी जिंगबूचन कहता है क्यों ऐसा तुम क्यों कह रहे हो? जिस पर नूलोंग तुरंत ही कहता है इसे पहनने वाला बंदा अगर लाइटिंग की पावर को कंट्रोल नहीं कर सका तो बैकलेस इफेक्ट के कारण वो खुद ब खुद खत्म हो जाएगा। जो सुनकर जिंगबूचन ठंडे पसीने से तरबतर होते हुए कहता है अरे छोटे लड़के ये मजाक नहीं है, तुम्हें बहादुर नहीं होना चाहिए, क्या तुम वास्तव में इस ट्रेजर के कारण अपनी जान देना चाहते हो? तुम चाहे कैसे भी हो, एक छोटे भाई के तौर पर मैं तुम्हें नहीं खोना चाहता। तभी जन स्माइल करते हुए जिंगबूचन के कंधे को थपथपाते हुए कहता है रुक जा भाई, चिंता मत कर, अगर लोंगी इस दुनिया में इसे कंट्रोल नहीं कर सकता तो मुझे डर है कि इस दुनिया में कोई भी इसे कंट्रोल नहीं कर सकता। साथ ही क्योंकि लोंगी ने कहा है कि वो इसे यूज कर सकता है तो इसे हम उसके ऊपर छोड़ते हैं। तभी लोंगी तुरंत यहाँ पे सिर हिलाते हुए थंडर गॉड आर्मर को अपने पास बुलाता है, लेकिन ये थंडर गॉड आर्मर लोंगी की वॉइस का कोई भी जवाब नहीं देता, बल्कि ये लोंगी के सामने ही लटका रहता है, जो देखकर वो तुरंत ही कहता है ये क्या हो रहा है। तभी क्या मोटल कहता है मुझे नहीं लगता कि इसे डायरेक्ट पहना जा सकता है, क्योंकि इसके जो गले का छेद है वो लोंगी के सिर के कंपैरिजन में तो थोड़ा सा छोटा है। क्या ऐसा हो सकता है कि लोंगी इस आर्मर को कंट्रोल नहीं कर सकता? जो सुनकर वो सभी लोग कहते हैं इम्पॉसिबल, लोंगी ऐसा कैसे नहीं कर सकता। तभी जॉन कहता है लोंगी तुमने इसे अपनी तरफ बुलाने के लिए कौन सा मंत्र पढ़ा है और तुम्हें वो किसने बताया? जो सुनकर लोंगी कहता है किसी ने भी नहीं, आंख बंद करके जो आया पढ़ दिया, क्या ये गलत है? तभी जॉन की आंखें साइन होती है वो तुरंत ही लोंगी की तरफ देखते हुए कहता है लोंगी तुम अपने ब्लड की एक ड्रॉप इस आर्मर के ऊपर गिराओ। जो सुनकर सभी लोग कहते हैं क्या ब्लड ड्रॉप गिराने पे ये आर्मर एक्टिवेट होगा? क्या इसके अंदर अपनी स्पिरिचुअलिटी है? ये अपने आप अपनी शेप और साइज चेंज कर सकता है? यहाँ पे सभी को पता था कि डाउडी कॉन्टिनेंट के अंदर ऐसे ट्रेजर बहुत कम थे। हालांकि यहाँ पे लोंगी भी काफी शक भरी नजरों से अपने आर्मर को देखता है, लेकिन क्योंकि जॉन ने कहा था तो वो बिना किसी हिचकिचाहट के उंगली काट के ब्लड की ड्रॉप उस आर्मर पे गिरा देता है, जो कि एक मिस्टीरियस तरीके से उस आर्मर के अंदर गायब हो जाती है। और अगले ही मोमेंट थंडर गॉड आर्मर के अंदर से गोल्डन लाइट साइन होने लगती है, जिसके बाद ये आर्मर कई पार्ट में डिवाइड होकर सीधा ही लॉन्गी की तरफ उड़ने लगता है और लॉन्गी की बॉडी को कवर करने लगता है। साथ ही लॉन्गी के पास अब कुछ भी करने का टाइम नहीं था, इसीलिए वो चुपचाप अपनी जगह पे खड़ा रहता है और ये आर्मर लॉन्गी के ग्लोरी को और भी ज्यादा बढ़ा रहा होता है। साथ ही ये गोल्डन लाइट ऐसा लग रहा होता है कि जैसे इस आर्मर के अंदर कभी खत्म ही नहीं होगी। साथ ही तेजी से लाइफ पावर और ये गोल्डन लाइट लॉन्गी की पूरी बॉडी को कवर करती है और केवल उसकी आंखों को छोड़कर पूरी बॉडी गोल्डन लाइट से घिरी हुई होती है। और इस टाइम पे लॉन्गी सच में एक लाइटिंग गॉड की तरह दिख रहा होता है। साथ ही लॉन्गी की बॉडी से काफी कोल्ड ऑरा रिलीज हो रहा था और अगर यहाँ पे हर कोई लॉन्गी की ब्रीथ और पावर से फैमिलियर नहीं होता तो वास्तव में उन्हें लगता कि उनके सामने लॉन्गी नहीं बल्कि कोई और खड़ा है। तभी जॉन हैरान होने के बाद तुरंत ही कहता है तुम्हें कैसा लग रहा है। तभी लॉन्गी कहता है ये बहुत अच्छा है, ये मेरी बॉडी की पूरी बॉडी पार्ट को बिना किसी रुकावट के काफी ज्यादा रिलैक्स फील करा रहा है। मेरी ब्लड लाइन के अंदर लाइटिंग की पावर स्ट्रांग हो रही है और मैं महसूस कर सकता हूँ कि यह कई गुना ज्यादा बढ़ चुकी है। साथ ही इस आर्मर को ध्यान से फील करने के बाद लॉन्गी काफी खुश होते हुए कहता है मुझे विश्वास नहीं होता, लेकिन ये सच में काफी ज्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। तभी लॉन्गी कहता है वैसे मैं देखना चाहता हूँ क्या ये मेरी ओरिजिनल बॉडी को कवर कर सकता है। और इतना कहने के बाद लॉन्गी अपनी रियल बॉडी को अपेयर करता है और हंड्रेड मीटर का एक nine mysterious golden thunder dragon appear होता है। लेकिन यहाँ पे लॉन्गी के एक ड्रैगन बॉडी का हर एक बॉडी पार्ट गोल्डन लाइट और ड्रैगन पैटर्न से ढका हुआ होता है। साथ ही उसका ऑरा एशियन टेम्परर की तरह काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, जो देखकर जिंगबूचन आके चौड़े करते हुए कहता है ये आर्मर अपने आप को इतना ज्यादा बढ़ा कैसे सकता है। तभी रेज ड्रैगन तुरंत ही कहता है ये थंडर गॉड आर्मर है जो लाइटिंग की सोर्स एनर्जी के साथ अपने आप को फ्यूज करते हुए अपने आप को ट्रांसफॉर्म कर लेता है। साथ ही ये किसी मेटल से नहीं बल्कि लाइटिंग से ही बना हुआ है, लाइटिंग म्यूटेशन से। तभी लॉन्गी अपनी बॉडी को नीचे झुकाते हुए जो यान के पास आते हुए कहता है फादर क्या मैं सक्सी पावरफुल दिख रहा हूँ? जिस पे जॉन तालियां बजाते हुए कहता है हाँ भाई हमारा लॉन्गी तो पहले से ज्यादा पावरफुल हो गया है। साथ ही थंडर गॉड बैटल आर्मर को पहनने के बाद ये तो और भी सुंदर लग रहा है। तभी सभी लोग भी वास्तव में कहते हैं कि यह सच में काफी ज्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी है। साथ ही गोल्डन आर्मर के मुखौटे के कारण कोई लॉन्गी के इंप्रेशन को नहीं देख पा रहा था, लेकिन लॉन्गी तो अपने कान तक स्माइल कर रहा होता है। तभी जिंगबूचन कहता है हालांकि तुम दिख तो काफी अच्छे रहे हो, लेकिन मुझे नहीं पता कि इसका डिफेंस कैसा है, क्या पता बस केवल ये दिखाने का हो, यूजफुल ना हो तो फिर ये बोरिंग हो जाएगा। जो सुनकर लॉन्गी तुरंत कहता है ए, तेरा क्या मतलब है रे बाबा, ये थंडर गॉड आर्मर है, इसका डिफेंस होली लेवल के वेपन के तौर पर जाना जाता है, समझे क्या। तभी न्यू लॉन्ग कहता है चलो तो फिर इसे ट्राई करके देखते हैं, और वो अपनी रेज एक्स को अपेयर करता है और लॉन्गी के गॉड आर्मर के ऊपर अटैक करने के लिए उसने अपने रेज एक्स के यूज करने का ही थॉट बनाया था, जो देखकर तो कैसे मोटल हैरान रह जाता है। इसलिए वो तुरंत ही कहता है तुम दोनों को अभी अभी एक्स और आर्मर मिला है, तुम दोनों इसके यूज को नहीं जानते, ये कितने पावरफुल और कितना डिफेंस स्ट्रॉन्ग है, तो अटैक कैसे कर सकते हो तुम।
तुम्हें इन चीज़ों को बचा कर रखना चाहिए। जिसमें नूलोंग कहता है तुम सही कह रहे हो, ट्रेजर्स को संजो कर रखना एक ह्यूमन बिहेवियर है। मुझे भी ट्रेजर्स पसंद है, लेकिन मेरे पास एक रास्ता है, पावर को कंट्रोल करके अटैक करते हैं और आर्मर की पावर को देखने के लिए रेज ड्रैगन धीरे धीरे एक्स की पावर को बढ़ाता जाएगा। जिसपे सभी लोग कहते हैं ये सही है। जिसके बाद लॉन्गी सभी की तरफ खड़ा होते हुए देखता है और कहता है तो आप में से पहले अटैक कौन कर रहा है? जिसपे जिंगबूचन चिल्लाते हुए बाहर कूदता और कहता है मैं अटैक करूंगा। लॉन्गी कहता है चलो करो जल्दी से। जो सुनकर जिंगबूचन के हाथ में उसका थ्रोइंग नाइफ आता है और वो अपनी बैटल पावर को एक्टिवेट करता है, जिसके बाद वो तुरंत ही हवा में थ्रोइंग नाइफ को लॉन्गी की तरफ अटैक करता है। साथ ही इस थ्रोइंग नाइफ की स्पीड काफी तेज होती है, यहाँ तक कि कैसे मोटल और रेज ड्रैगन भी हैरान हो गए थे। लेकिन हर किसी के बदले हुए इंप्रेशन ने लॉन्गी के ऊपर जरा सा भी इफेक्ट नहीं डाला होता। उसे थंडर गॉड आर्मर पे पूरा भरोसा था। जो देखकर जिंगबूचन कहता है ईगो फुल, मेरे अटैक को तुम इतना ज्यादा वीक कैसे मान सकते हो, तुम्हें इसका झटका झेलना चाहिए। तभी उस बैटल एक्स को अपनी तरफ आता हुआ, यानी कि फ्लाइंग नाइफ को अपनी तरफ आता हुआ देखकर लॉन्गी अपने सीने को गर्व से सामने की तरफ बढ़ा देता है और जैसे ही वो नाइफ थंडर गॉड आर्मर के नजदीक आता है तो वो लाइटिंग बोल्ट जो कि उसके आसपास घूम रहे होते हैं उस फ्लाइंग नाइफ के चारों तरफ लिपट जाते हैं और उसकी स्पीड को कम कर देते हैं। जिसके बाद वो फ्लाइंग नाइफ जैसे ही आर्मर से टकराता है तो एक तेज आवाज होती है और नाइफ जमीन पे गिर जाता है, जबकि लॉन्गी अपनी जगह पर ज्यों का त्यों खड़ा था। जिसके बाद वो तुरंत ही आगे बढ़कर उस फ्लाइंग नाइफ को उठाता है तो उसमें पहले ही काफी सारी दरारें आ चुकी होती हैं और अगर इसमें एक दो और लाइटिंग झटके लगे होते तो डर था कि यह पहले ही टूट गया होता। जो देखकर लॉन्गी खुश होते कहता वास्तव में इसका डिफेंस काफी खतरनाक है, ये वेपन के अटैक को उसी के ऊपर वापस से रिफ्लेक्ट कर देता है, इसीलिए अटैक जितना स्ट्रांग होगा मेरे लिए उतना ही इंटरेस्टिंग। तभी रेज ड्रैगन अपनी बैटल एक्स को लेकर उसके ऊपर कूद पड़ता है। तभी वो बैटल एक्स लॉन्गी की चेस्ट पर अटैक करती है। साथ ही उसने इसमें केवल अपनी 50% पावर का यूज किया था, लेकिन लॉन्गी बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करता, तो लॉन्गी भी अपनी 60% पावर को एक्टिवेट कर देता है, क्योंकि नूलोंग काफी पावरफुल था तो वो केवल बैलेंस बनाने के लिए यही कर सकता था। हालांकि जैसे ये ब्लेड नूलोंग लॉन्गी के ऊपर मारने ही वाला होता है कि गोल्डन लाइट अचानक से बढ़ जाती है और इसके बाद जैसे ही दोनों अटैक टकराते हैं तो रेज ड्रैगन के अटैक की पावर को नलीफाई करते हुए लॉन्गी लगभग 7 कदम तक पीछे जाता है, लेकिन ना तो उसके आर्मर में ना तो उसकी बॉडी पे एक खरोंच भी नहीं होती। दूसरी तरफ रेज ड्रैगन बैकलेस फोर्स के कारण हालांकि वो पीछे तो नहीं हटा था, लेकिन उसके दोनों हाथ सुन्न हो गए होते हैं। जो देखकर रेज ड्रैगन कहता वाह ये काफी खतरनाक है, कसम से ये चीज काफी अच्छी है, कम से कम इसके बैकलेस इफेक्ट के कारण कोई बंदा तुम पे कंटिन्यू अटैक तो नहीं कर सकता। जो सुनकर लॉन्गी भी तुरंत ही स्माइल पास करता है और गॉड आर्मर को थपथपाते हुए कहता है अगर तुम अपनी रेज एक्स का यूज करते हो तो मुझे लगता है तुम्हारे ज्यादातर अटैक मेरे आर्मर द्वारा नलीफाई कर दिए जाएंगे, लेकिन मैं अभी भी इस आर्मर के पीक लेवल तक पहुंचना चाहता हूँ, मैं देखना चाहता हूँ कि इसका इफेक्ट क्या होगा। तो चलो इसी के साथ अब ये एपिसोड यहीं पे एंड करते हैं। मैं मिलूंगा नेक्स्ट एपिसोड पे और नेक्स्ट एपिसोड पे हम आगे की जर्नी डिस्कस करेंगे। तो आखिरकार एल्यूजन खत्म हुआ तो सब लोग खुश हो जाओ। Okay bye bye.